अपने पैसों और टेक्नॉलॉजी के दम पर दुनिया के कई देशों को अपना आर्थिक गुलाम बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहे चीन के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के खिलाफ अब बगावत शुरू हो गई है। इस बगावत का बिगुल बजा है भारत के पड़ोसी मुल्क श्रीलंका में। चीन के कर्ज के जाल में फंसकर अपनी अर्थव्यवस्था तबाह कर चुके श्रीलंका के एक सांसद ने सीधे प्रेसिडेंट जिनपिंग को चिट्ठी लिख दी है और चिट्ठी में चीन की करतूतों का काला चिट्ठा तो खोला ही है, साथ ही चेतावनी भी दी है, अगर चीन ने अपनी हरकतों में सुधार नहीं किया तो उसे श्रीलंका से बाहर फेंक दिया जाएगा। क्या है इस चिट्ठी का मजमून, वो तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन पहले ये जान लीजिए कि इस चिट्ठी को लिखने यानी जिनपिंग के खिलाफ बगावत करने की नौबत क्यों आई है। दरअसल चीन ने दुनिया भर में अपना रुतबा और अपनी कंपनियों का मुनाफा बढ़ाने के लिए ठीक वैसे ही पैर पसारने शुरू कर दिए हैं जैसे एक जमाने में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी किया करती थी। जिनपिंग के ड्रीम प्रोजेक्ट BRI के तहत चीन गरीब और छोटे देशों में अपनी कंपनियों का पैसा लगाकर वहां विकास के नाम पर तमाम ठेके हथिया लेता है। ये कर्ज के तौर पर दिया जाता है जिसकी ब्याज दरें बेहद ज्यादा होती हैं और जब उन प्रोजेक्ट से उन देशों को कोई मुनाफा नहीं हो पाता तो कर्ज वसूली के लिए चीन उस देश की जमीन हथिया लेता है। साल 2017 में चीन ने श्रीलंका के बंदरगाह शहर हम्बनटोटा को ऐसे ही हथिया लिया था। यही नहीं, अपने कर्ज के दम पर चीन श्रीलंका की आर्थिक नीतियों को अपने हिसाब से चला रहा है, जिसके चलते इस छोटे से खूबसूरत द्वीप की माली हालत बेहद खराब हो गई है। चीन के दबाव के चलते श्रीलंका के किसानों को ऑर्गेनिक खेती करने के लिए मजबूर किया गया, लेकिन उसके लिए जरूरी खाद की सप्लाई चीनी कंपनियों ने की जो बेहद घटिया थी। नतीजा ये हुआ कि श्रीलंका की खेती बर्बाद होने के कगार पर पहुंच गई और महंगाई चरम पर है। विदेशी मुद्रा भंडार लगातार घट रहा है और कर्ज का ब्याज तक चुकाने का पैसा श्रीलंका सरकार के पास नहीं है। इन हालात के लिए श्रीलंका के सांसद विजयदासा राजपक्षे ने सीधे जिनपिंग को जिम्मेदार बताते हुए उन्हें चिट्ठी लिखी है। इस चिट्ठी में 45 पॉइंट्स उठाए गए हैं जो सीधे जिनपिंग को कटघरे में खड़ा करते हैं। उन्होंने साफ साफ लिखा है कि अगर चीन की चालाकी जारी रही तो अगली सरकार आने के बाद उसके तमाम ठेकों को रद्द कर दिया जाएगा। राजपक्षे की इस चिट्ठी की टाइमिंग इसलिए भी अहम है क्योंकि कुछ ही दिन बाद चीन के विदेश मंत्री वेंग यी जल्द ही श्रीलंका के दौरे पर आने वाले हैं।
श्रीलंका में चीन के खिलाफ ये बगावत जिनपिंग के उन इरादों पर पानी फेर सकती है जिनमें वो श्रीलंका के जरिए हिंद महासागर में भारत को घेरना चाहते हैं। चीन की मंशा श्रीलंका में नौसेना का बेस बनाने की भी है, जिसका विरोध भारत सरकार लगातार कर रही है। ऐसे में अब श्रीलंका में बगावत का बिगुल बजने के बाद जिनपिंग के लिए अपने इरादों को अमल में लाना बेहद मुश्किल हो जाएगा। इस खबर पर अपनी राय जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें TV9 digital.
Corona धर्म नहीं देखता, जात नहीं देखता, अमीर गरीब ऊंच नीच नहीं देखता कोरोना। कोरोना सिर्फ मौका देखता है, लेकिन आप उसे मौका मत दीजिए। बस इतना कीजिए, जब कभी दफ्तर से, बाजार से घर लौटिए तो इतना ख्याल जरूर रखिए कहीं आपके साथ कोरोना आपके घर तो नहीं जा रहा। भूलिए मत, कोरोना अभी जिंदा है।